राजिस्तान में आज एक नया पशिवी विक्षूप सक्री हुआ इसके चलते वे देर शाम से मौसम सुहावना हो चुका है और वहीं आप सभी को बतादे कि तापमान में भी गिरावट है और कई जिलों के अंदर बारिश का अलाइट है हाल फिलाल आने वाले तीन दिन तक मौसम कैसा रहने वाला है इन सबी की तमाम जानकारियां दिखाते हैं हमारी सिपोर्ट में राज्स्तान में आज सिफिर मौसम में बदलाव देखने को मिल रहा है दोपेर बाद दक्षन पूरवी राहिस्तान के कई हिस्सों में बादल चास चाएंगे इस जोरान को जगों पर तेज हवा भी चलने की संभावना है मौसम केंदर जैपूर ने अगले तीन दिन तीज जिलों में बारिश की संभावना है जता ही तीनों दिन यालो अलाइट है इस जोरान कई जिलों में आंदी चलने के साथ उलव रिष्टी भी हो सकती है मौसम केंदर जैपूर के ने शक रादिशाम शर्मा ने बताया कि हवा के चलने और एक नया वैदर सिस्टम आने से राजिस्थान के दक्षन पूरवी जिलो में आज देर शाम से मौसम बदल सकता है जिसमें कोटा उदाप और बरतबूर संभाग के जिलो में आज इस सिस्टम का असर देखने को मिलेगा 10 अपरेल से बारिश किस हिस्सों में होगी तो आन दी बारिश होती भी नज़र आएगी और इससे राजिस्थान के कई शहरों में कल से एक बार फिर तापमान किरेगा इस सिस्टम का असर 12 अपरेल तक रहेगा और इसका असर राजिस्थान के 80 फीज़दी हिस्सों के अंदर देखने को मिलेगा फिलार दीश दुने की तमाम बड़ी खबरों के लिए ताइग बने रेजी निवसाइटीन के साथ नमस्कार